दिल्ली के अंदर राजेंद्र नगर में जिस तरह से दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटी, जिसमें तीन छात्रों को अपनी जान गंवानी पड़ी, जिसमें उनका कोई कसूर नहीं था, उनके मां बाप का कोई कसूर नहीं था। इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के बाद आम आदमी पार्टी ने, आम आदमी पार्टी की सरकार ने, आम आदमी पार्टी के मेयर ने यह निर्णय लिया कि किसी भी कीमत पर इस घटना के जो भी जिम्मेदार लोग हैं उनको बख्शा नहीं जाएगा।
तो यहाँ पर हमने सुना, चाहे वो गोपाल राय हो चाहे Atishi हो, अब वो कह रहे हैं कि इस घटना के दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। और हम प्रदर्शनकारी छात्र जो हैं उनकी तस्वीरें भी दिखा रहे हैं जिन्हें हिरासत में यहाँ पर लिया गया है। Sharad Sharma का हम रुख कर रहे हैं यहाँ पर। शरद, बहुत बड़ी बात यहाँ पर कोर्ट ने की है, कई सवाल भी उठाए हैं कि आखिर ऐसी घटना हुई ही क्यों, और जो अंतर है कि जिस तरह से अब वक्त बदल रहा है उस तरह से दिल्ली की संरचना जो है उसमें बदलाव नहीं हुआ है। और साथ ही एमसीडी पर यहाँ पर सवाल उठाए कि अपनी जवाबदेही जो है वो दूसरे पर डालने की कोशिश कर रही है।
बिल्कुल देखिए, और हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि चाहे सरकार हो, चाहे वो नगर निगम हो, चाहे मामला कोर्ट में भी गया हो, ये सब कार्रवाई होते हुए दिखना या फिर इस तरह की बातें होना, ये तभी क्यों शुरू हुआ या तभी क्यों होता है जब इस तरह के हादसे हो जाते हैं और बच्चों की जान चली जाती है। लेकिन इतिहास भी ये बताता है, एक परंपरा भी हमारे यहाँ एक ऐसी चल रही है कि कुछ हादसे ऐसे होते हैं जो हालात को बदलने की काबिलियत रखते हैं, और ये जो हादसा हुआ है ये वही है जिसके बाद में चाहे वो सरकार हो, चाहे वो नगर निगम हो, चाहे मामला कोर्ट में भी गया हो, हर जगह से सख्ती करने की बात हो रही है। लेकिन ये सख्ती जब हो जाए और ज़मीन पे लागू हो जाए तभी हमको मानना चाहिए कि ये जो बाद में कार्रवाई की जा रही है आने वाले भविष्य के लिए ये एक मजबूत नींव तैयार कर रही है। क्योंकि इस समय तो मामला क्योंकि हुआ है, छात्र गुस्से में हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, इसलिए सब सब दबाव में है, चाहे वो सरकार हो, नगर निगम हो, चाहे वो बाकी लोग भी हों। लेकिन कुछ समय बाद होता यह है कि ढिलाई बरतनी शुरू हो जाती है और जहां अभी काम कुछ घंटों में हो रहा है वहां वही काम दिनों में होता है, जहां अभी काम दिनों में हो रहा है वहीं वो महीनों में होने लग जाता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ये जो दबाव बना है और जो ये बातें हो रही हैं कि बहुत ज़रूरत है कि एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए, चाहे चाहे वो ड्रेनेज का सिस्टम हो, चाहे वो रेगुलेशन हो कोचिंग इंस्टीट्यूट को रेगुलेट करने का, ये एक ऐसा सिस्टम बनाया जाए जहां पर कम से कम ये कहा जाए कि हाँ एक नियम बने हुए हैं और इसके तहत आपको पालन करना है। सोचने वाली बात है कि अभी तक कोई नियम क्यों नहीं बना है इसको लेकर। वो इसलिए भी है कि शिक्षा के बारे में ये कहा जाता है कि ये कोई बिज़नेस नहीं है बल्कि एक चैरिटेबल सर्विस है, लेकिन प्रैक्टिकली शिक्षा जो है वो एक बिज़नेस बन चुकी है, एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री बन चुकी है, जिसको चाहे अनचाहे हम इस बात को इग्नोर कर रहे हैं कि ये जो शिक्षा है ये इंडस्ट्री बन गई है और इंडस्ट्री को रेगुलेट करने की बहुत ज़रूरत है। तो इसलिए अब ये उम्मीद करनी चाहिए कि अगर कोई कानून बन रहा है और कोर्ट जो है इसमें दखल दे रही है तो कोर्ट भी इसको आखिर तक फॉलो करवाए कि क्योंकि अगर आप केवल अधिकारियों पे छोड़ दें या फिर आप केवल तंत्र पे छोड़ दें तो वो तो धीरे धीरे करके उसी हालात में चला जाता है। ज़रूरी है कि सरकारें, अथॉरिटी, कोर्ट अपने अपना जो दबाव है वो बनाए रखें और छात्र भी जो हैं समय समय पर अपनी जो मांग है उनको रेज करते रहें ताकि जो वो डिमांड आज चाह रहे हैं, ये एक हादसा हुआ है लेकिन इस हादसे के जरिए छात्र अपनी जो पुरानी समस्याएं हैं उनको भी रेज कर रहे हैं। और ये बहुत अच्छी बात है कि अगर इस बहाने ही सही, भले ही एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, तीन बच्चों की जान गई है, लेकिन अगर इस बहाने भी सही लाखों छात्रों की समस्याओं का समाधान हो जाता है या उस दिशा में कदम बढ़ता है तो भी एक सकारात्मक बात जो है कम से कम इस घटना के जरिए हमें देखने को मिल सकती है।
बिल्कुल शरद, हम ये भी देख रहे हैं कि मुख्य सचिव की जो रिपोर्ट है उसमें Coaching Centre पर पूरी तरह से दोष जो है वो दिया गया है। साथ ही सौरभ भारद्वाज जो है उनकी भूमिका पर सवाल उठा उठाए गए हैं। इधर दिल्ली सरकार की मंत्री Atishi जो हैं वो कह रही हैं कि कोचिंग सेंटर्स जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनको भी अब रेगुलेट किया जाएगा। तो इस तरफ भी हम देख रहे हैं कि आमने सामने की स्थिति यहाँ पर भी नजर आ रही है।
देखिए इति ये दिल्ली की एक दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि यहाँ पर कुछ भी अगर होगा, कुछ भी अगर हादसा होगा, कुछ भी अप्रिय होगा तो आ, सरकारी आ, सरकार यानी कि जो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव हैं और जो अधिकारी हैं ये आमने सामने नजर आएंगे। जो चुनी हुई सरकार है, जो उपराज्यपाल हैं वो आमने सामने नजर आएंगे। वो इसका कारण ये है कि दिल्ली के जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं उनके पास में अधिकारी नहीं आते, अधिकारी उनके तहत काम नहीं करते हैं और अगर वो कहें भी तो भी जो है कोई भी काम अगर होता है वो उपराज्यपाल के जरिए ही हो, होता है, क्योंकि अधिकारियों पर अगर कोई अधिकारी काम नहीं कर रहा है तो उस पर कार्रवाई करने का अधिकार किसी भी मंत्री को नहीं है, वो केवल सिफारिश कर सकते हैं, कार्रवाई जो है वो केवल एलजी कर सकते हैं। अब मंत्रियों के कहने पर अधिकारियों के ऊपर कार्रवाई अभी तक होते हुए देखी नहीं गई है, वरना तो बहुत सारे, चाहे वो चीफ सेक्रेटरी हो, चाहे वो हेल्थ सेक्रेटरी हो, चाहे पीडब्ल्यूडी सेक्रेटरी हो, बहुत सारे अधिकारियों पर अब तक कार्रवाई हो गई होती। तो ये तो नजर आएगा ही, लेकिन दिल्ली की स्थिति केवल तभी सुधर सकती है जब कोर्ट बिल्कुल मॉनिटरिंग करे और ये कहे कि आप ये काम करवा के दीजिए, या फिर कोर्ट एक व्यवस्था बनाए कि इस व्यवस्था के तहत काम होगा, जो सरकार है उसके अधिकार सरकार के पास रहेंगे और जो केंद्र सरकार के अधिकार हैं जो एलजी के जरिए मिले हुए हैं वो उसके पास रहेंगे।
हम्म।
फिलहाल समस्या ये हो रही है कि अधिकारों की लड़ाई चल रही है और उस जो लड़ाई हो रही है उसमें जो आम लोग हैं वो परेशान हो रहे हैं, जबकि उनका कोई कसूर नहीं है।
जी।
अगर किसी के साथ कुछ गलती हो रही है, कुछ दिक्कत हो रही है, तो उस इस, इस बात से वाकई में कोई मतलब नहीं है कि अधिकार किसके किसके पास हैं किसके पास नहीं है, क्योंकि आम आदमी तो ये चाहता है कि उसकी समस्या का समाधान हो, लेकिन जब तक अधिकार नहीं होंगे, जिसके पास अधिकार हैं वही तो जिम्मेदार माना जाएगा। तो ये समस्या हो रही है कि जो जिम्मेदार होना चाहिए उसके पास अधिकार नहीं है और जिसके पास अधिकार हैं वो उसकी जिम्मेदारी जो है यहाँ पर कहीं तय नहीं हो रही है। तो कोर्ट जो है इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका पहले भी अदा करता रहा है और उम्मीद है कि आने वाले समय भी अदा करेगा, ताकि जो इंसाफ है लोगों को या जो समस्याएं हैं वो लोगों की दूर हो।
जी। बिल्कुल शरद, बड़ी बात आपने यहाँ पे बोली है कि कोर्ट की जो भूमिका है वो यहाँ पर अब बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि जिस तरह का ये हादसा हुआ है अपने आप में वो ये बहुत ट्रिगर करता है और उन छात्रों का भरोसा और उन लोगों का भरोसा जो अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेज रहे हैं वो कायम होना बेहद ज़रूरी। तो देखते हैं अब कोर्ट का आगे क्या कुछ रुख रहता है।